हाँ तो <clears throat> नमन है छात्रगण, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। और अ, मेरे प्यारे बच्चों, आज हम प- पहली बार अगर आप कह सकते हो कि इस तरह से मैंने वर्ष 2024 में अब मॉर्निंग में क्लास की शुरुआत की है। तो प्यारे बच्चों बताएँ आप लोग कैसे हैं और कैसा फील कर रहे हैं मॉर्निंग के समय में, ठीक है ना? सुबह सुबह के टाइम में कैसा फील कर रहे हैं? हम उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। और प्यारे बच्चों, हमारा जो रिजल्ट बनता है वो हमारे मेहनत पर डिपेंड करता है। तो आप जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे रिजल्ट उतना अच्छा होगा, ठीक है? जल्दी बताओ, क्या आप मुझे लाइव सुन पा रहे हो? यस और नो? यस गुरुजी, हम सुन पा रहे हैं। और हम लोग <clears throat> सुबह सुबह इतने अच्छे विषय से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी पढ़ाई की। अ, संस्कृत विषय है बच्चों और पाठ का नाम है अलसकथा। पाठ का नाम क्या है? अलसकथा। कैसे हैं आप सभी लोग मुझे बताएँ। गुड मॉर्निंग सर जी, सभी को गुड मॉर्निंग बच्चों, सभी गुड मॉर्निंग। हिमांशु कुमार, रोहित कुमार, सुधांशु कुमार, विकास कुमार, गौतम कुमार, सभी लोग जुड़ चुके हैं। हमारा एक छोटा सा प्रयास होना चाहिए बच्चों कि कम से कम हमारे लाइव क्लास में मॉर्निंग के समय में कम से कम एक हजार बच्चे लाइव होने चाहिए। तो आप सभी लोग अब क्या करना है आप सभी को मालूम है कि अपने हर उस दोस्त के पास, हर उस भाई बहन के पास इस क्लास को शेयर कीजिए जो कक्षा दसवीं में पढ़ता है। तो चलिए बच्चों, अगले तीस सेकंड हम लोग देते हैं शेयर को, और तीस सेकंड में हर एक स्टूडेंट, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा, कोई ऐसा नहीं चाहेगा कि Disha Online Classes का परिवार छोटा रहे। हर कोई चाहेगा परिवार बहुत बड़ा रहे और हम लोग खूब अच्छे से पढ़ें। तो प्यारे बच्चों चलिए अब स्टार्ट करते हैं शेयर की, और हर एक स्टूडेंट इस क्लास को शेयर करेगा, ठीक है ना? चलिए मैं भी कर देता हूं बच्चों, है ना, मैं भी कर देता हूं, आप सभी लोग भी करें। जब तक एक हजार बच्चे लाइव में जुड़ते हैं फिर हम लोग क्लास को शुरू करेंगे। और सुबह का टाइम है, मुझे तो बच्चों बहुत आनंद आ रहा है, आप लोगों को कैसा लग रहा है जल्दी से बता दिए। <clears throat> यस सर, बहुत अच्छा लगा। क्या आपने शेयर कर दिया? हाँ या ना? छह सौ बच्चे ना, छह सौ जुड़ चुके हैं, सात सौ जुड़ चुके हैं। <clears throat> यस सर, हमें बहुत अच्छा लगता है। बच्चों एक बार सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखें सरस्वती माँ की जय, क्योंकि संस्कृत विषय है और संस्कृत विषय प्यारे बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो एक बार जय माँ शारदे सब लोग लिखें, सब लोग एक बार जय माँ शारदा लिखें, ठीक है। आज का मोटिवेशन है बच्चों, ध्यान देना, आज का मोटिवेशन है कि सिर्फ एक इंसान ही आपको, सिर्फ एक इंसान ही आपको आगे लेकर जाएगा, और वो हैं आप खुद बच्चों, वो हैं आप खुद। तो बताइए आपको आगे लेकर कौन जा सकता है? आपको आगे लेकर कौन जा सकता है? तो आप खुद बच्चों।
है ना? जल्दी से लिखो, मैं आपको आगे लेकर कौन जा सकता है? तो कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं बच्चों, मैं मतलब कि आप खुद, आप स्वयं अपने आप को आगे आगे लेकर जा सकते हैं। दुनिया में कोई दूसरा इंसान नहीं है जो आपको आगे ले जा सकता है। और बच्चों जब आप खुद लेकर जाएंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट है इस दुनिया में बच्चों मेहनत। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है बताओ? सबसे इंपॉर्टेंट है इस दुनिया में मेहनत बच्चों। क्या है? मेहनत। तो चलिए हम स्टार्ट कर रहे हैं संस्कृत विषय। और संस्कृत विषय में कुल कितने अध्याय हैं आप सभी को मालूम है। संस्कृत विषय में कुल कितने अध्याय हमें पढ़ने हैं बुक में से, जल्दी बताओ। बुक में हमें कुल चौदह अध्याय पढ़ने हैं, कुल चौदह अध्याय पढ़ने हैं। और चौदह अध्याय में से लगभग बच्चों हमारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, हमारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे वो लगभग कितने आएंगे? तो लगभग बच्चों 45 क्वेश्चन, 45 प्रश्न पूछे जाएंगे, लगभग 42 भी मान लेते हैं। तो हर चैप्टर से, हर चैप्टर से बच्चों, हर चैप्टर से कितने नंबर हो गए बताओ? अगर हम 42 नंबर को भाग करते हैं 14 से, तो हर चैप्टर में कितने नंबर हो गए? तो आप कहोगे गुरुजी हर चैप्टर में हमारे, हर चैप्टर में हमारे कम से कम तीन नंबर हो गए, कम से कम तीन नंबर हो गए। और बच्चों सब्जेक्टिव दो नंबर का आता है ना, सब्जेक्टिव हर चैप्टर से मिनिमम एक क्वेश्चन आता है, टू की मल्टीप्लाई एक से, तो दो हो गए। तो बच्चों बताओ कि कोई भी चैप्टर, कोई भी चैप्टर कितने नंबर का होता है? संस्कृत का अगर कोई भी चैप्टर है तो वो कितने नंबर का है, जल्दी से बता दो। यस गुरुजी, कोई भी चैप्टर है तो मिनिमम वो पांच नंबर का होता है। कोई भी चैप्टर जो है मिनिमम वो पांच नंबर का होता है। तो प्यारे बच्चों हर एक, हर एक ध्यान रखना, हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर, हर एक पॉइंट पर आपको ध्यान देना है। क्या आप दोगे? यस बॉस, कमेंट बॉक्स में लिखें यस बॉस। हर एक पॉइंट्स पर आप ध्यान दोगे? यस सर। और प्यारे बच्चों <clears throat> मैं देख रहा हूं कि 800 बच्चे लाइव हैं और लाइक की संख्या मात्र 500 है। क्या ये आपको अच्छा लग रहा है? तो बच्चों लाइक की जो संख्या है, लाइक की संख्या 800 बच्चे हैं तो 800 लाइक होनी चाहिए, वो भी दो सेकंड के अंदर। तो जल्दी से फटाफट लाइक कर दो, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है आपका, ठीक है। बस प्यार है बच्चों, आपका प्यार है, जैसा आपका प्यार लगता है वैसा हम लोग मेहनत करते हैं। तो प्यारे बच्चों यह जो कथा है आपको बहुत हंसी आएगी, इस कथा में आपको बहुत हंसी आएगी। तो क्या आप कथा सुनने के लिए तैयार हैं? हाँ सर तैयार हैं। तो बच्चों हम जो, हम जो कथा सुनने जा रहे हैं, इस कथा का नाम है बच्चों alas katha. अलस मतलब होता है आलस्य और कथा का मतलब होता है कहानी। तो बच्चों यह कहानी किसकी है? तो आप कहोगे यह आलसियों की कहानी है। किसकी कहानी है बच्चों? आलसियों की कहानी है।
ठीक है ना? ये बच्चों <clears throat> कहानी किसकी पढ़ रहे हैं हम लोग? आलसियों की। और इसके लेखक कौन है? अगर आपसे पूछा जाए कि हम लोग जो alas katha पढ़ रहे हैं, alas katha के लेखक कौन है, तो बच्चों alas katha जो पढ़ रहे हैं इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं, है ना, विद्यापति। बच्चों लेखक कौन है? विद्यापति। अगर आपसे पूछा जाए इसको याद कैसे करें, तो बच्चों ट्रिक याद रखना, ट्रिक याद रखना कि आलसियों को विद्या नहीं होती। आलसियों को क्या नहीं होती बच्चों? आलसियों को विद्या नहीं होती। इसलिए हम कहेंगे कि alas katha के जो लेखक हैं, alas katha के लेखक हैं वो हैं विद्यापति। अगर पूछा जाए बच्चों कि विद्यापति किस भाषा के कवि हैं, किस भाषा के कवि हैं, तो कहना बच्चों विद्यापति मैथिल भाषा के कवि हैं, मैथिली भाषा के कवि हैं या मैथिल बच्चों, किस भाषा के? मैथिल भाषा के या मैथिली भाषा के कवि हैं। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि alas katha जो हम पढ़ रहे हैं यह बच्चों किस पाठ से लिया गया है, alas katha जो है यह किस पाठ से लिया गया है, तो कहना बच्चों कि alas katha लिया गया है पुरुष परीक्षा से। किससे लिया गया बताओ? alas katha जो लिया गया है वो पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से, वो पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से लिया गया है, पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से लिया गया है, पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से लिया गया है। अगर आपसे ये पूछा जाए बच्चों कि जो alas katha है वो किस रूप में है, किस रूप में है, तो बच्चों आप कहना alas katha किस रूप में है, तो कहना बच्चों व्यंग्यात्मक रूप में, यानी इसमें व्यंग किया गया है, तो कहना बच्चों व्यंग्यात्मक, व्यंग्यात्मक रूप में है। किस रूप में है बच्चों बताओ? alas katha किस रूप में है, तो कहना बच्चों व्यंग्यात्मक रूप में है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि alas katha में असली आलसी कितने हैं, असली आलसी है ना, आलसी कितने हैं, तो alas katha पाठ में असली आलसी कितने हैं, तो कहना बच्चों असली आलसी की संख्या चार है। मैं देख रहा हूं असली आलसी की संख्या चार है। मैं देख रहा हूं बच्चों कि अभी तक लाइव में वन हजार बच्चे नहीं पूरे हैं, तो आप सभी लोग एक बार दम लगाइए, power of Disha Online Classes हर बच्चे के पास शेयर करें, और मॉर्निंग के समय में भी जब हमारी क्लास हो तो कम से कम एक हजार बच्चा लाइव देखना चाहिए, एक हजार बच्चा, तो हर बच्चे के पास इस क्लास को खूब शेयर कीजिए। तो चलिए बच्चों एक एक बिंदु पर आप ध्यान देना और एक एक चीज पर आप बढ़िया से ध्यान देना। आइए बच्चों पढ़ते हैं। सबसे पहले एक एक पॉइंट को <clears throat> ध्यान दीजिएगा। कहते हैं अयम पाठः, अयम पाठः मतलब इस पाठ में, अयम पाठः मतलब इस पाठ में, विद्यापति कृतस्य मतलब विद्यापति के द्वारा लिखा गया कथा ग्रंथस्य पुरुष पुरुष ना पुरुष परीक्षेति नामकस्य यानी पुरुष परीक्षा नामक अंश विशेषो वर्तते। बच्चों ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं alas katha, वो किसका अंश है, वो किस कथा का अंश है? जो हम लोग alas katha पढ़ रहे हैं वो किसका अंश है? तो आप कहेंगे जो हम पुरुष परीक्षा ना, ये जो हम लोग alas katha पढ़ रहे हैं वो अंश है पुरुष परीक्षा का। किसका अंश है? पुरुष परीक्षा का।
आगे बच्चों, पुरुष परीक्षा सरल संस्कृत भाषाया। कहते हैं बच्चों, सरल मतलब होता है आसान और संस्कृत का मतलब संस्कृत और भाषा का मतलब भाषा। यानी जो पुरुष परीक्षा ग्रंथ है, वो सरल संस्कृत भाषा कथा रूपेण कथा रूपेण। तो बच्चों, पुरुष परीक्षा ग्रंथ अगर आपसे पूछा जाए कि किस भाषा में है, पुरुष परीक्षा जो ग्रंथ है वो किस भाषा में है, तो आप हँसते हँसते बोलोगे, आप हँसते हँसते बोलोगे कि जो पुरुष परीक्षा ग्रंथ है वो संस्कृत भाषा में है, है ना। कहते हैं बच्चों, विभिन्नाम मानव गुणानान महत्व वर्णयति, और ये बच्चों विभिन्न मानव के गुणों का वर्णन करता है। अगर आपसे पूछा जाए कि पुरुष परीक्षा ग्रंथ किसका वर्णन करता है, तो बताओ बच्चों किसका वर्णन करता है, तो कहेंगे कि मानव के विभिन्न गुणों का, मानव के विभिन्न नाम, मानव गुणानान महत्व वर्णति, मानव के गुणों का वर्णन करता है। आगे कहते हैं दोषानाम च निराकरणाय शिक्षा ददाति। कहते हैं कि च मतलब होता है और, दोषा नाम मतलब दोष, निराकरणाय शिक्षा ददाति, और दोष निराकरण का शिक्षा देता है। तो पुरुष परीक्षा बच्चों किसके निराकरण का शिक्षा देता है? पुरुष परीक्षा जो है वो किसके निराकरण का शिक्षा देता है? तो कहना बच्चों किसके निराकरण का, किसके निराकरण, निराकरण मतलब होता है हटाना बच्चों, किसके निराकरण का शिक्षा देता है? तो कहते हैं गुरुजी दोष निराकरण का शिक्षा देता है। किसके, है ना, किसके गुण को बताता है, किसके गुण को बताता है? तो मानव के गुण के, है ना, मानव के गुण को बताता है और दोष निराकरण की शिक्षा देता है। मानव के गुण को बताता है और दोष निराकरण की शिक्षा देता है। पुरुष परीक्षा ग्रंथ किस भाषा में है, किस भाषा में है पुरुष परीक्षा ग्रंथ? तो कहना बच्चों संस्कृत भाषा में है, संस्कृत भाषा में है, ठीक है ना। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, है ना। कहते हैं विद्यापति लोकप्रिय, विद्यापति लोकप्रिय, लोकप्रिय मतलब होता है प्रसिद्ध, विद्यापति लोकप्रिय मैथिल कवि आसित, यानी विद्यापति किस भाषा के कवि हैं? तो कहते हैं विद्यापति लोकप्रिय मैथिल कवि आसित। नेक्स्ट कहते हैं अपि च, च मतलब होता है और, अपि मतलब भी, और भी बहुनाम संस्कृत ग्रंथानाम निर्माता अपि विद्या, है ना, विद्यापति आसित इति, है ना, विद्यापति आसित। और उन्होंने प्यारे बच्चों, उन्होंने अनेक अनेक संस्कृत भाषाओं में भी ग्रंथ लिखे हैं। विद्यापति मैथिल भाषा के साथ साथ और किस भाषा में, विद्यापति मैथिल भाषा के साथ साथ और किस भाषा को जानते थे, ये बताओ। देखो बच्चों हिंदी अर्थ लिख के आएँगे आपको कुछ फायदा नहीं होगा जब तक आप, अगर एक, अगर एक टीचर आपको संस्कृत नहीं समझा पाएगा तो फिर आप कैसे पढ़ोगे। तो जल्दी बताओ, विद्यापति मैथिल भाषा के साथ साथ और किस भाषा में ग्रंथ लिखते थे? तो आप कहेंगे सर कि यहां लिखा है कि आसित अपी च बहुना, अपी च और भी बहुत सारे संस्कृत ग्रंथों का निर्माण विद्यापति ने किया था।
तो मैथिल भाषा के साथ साथ उन्हें और कौन सा भाषा आता था? तो बच्चों उन्हें संस्कृत भाषा आता था, संस्कृत भाषा आता था। कहते हैं कि इति तस्य विशिष्टता, इति तस्य विशिष्टता, यह उसकी विशेषता, विशेषता संस्कृत विषयो अपि प्रभुता आसित। कहते हैं कि उसका जो विशेष ज्ञान था वो संस्कृत भाषा में भी था, संस्कृत भाषा में भी उसका विशेष ज्ञान था। कहते हैं प्रस्तुत पाठे मतलब इस पाठ में आलस्य नामकस्य मतलब आलस्य नाम के दोषस्य निरूपणे, दोषस्य निरूपणे व्यंग्यात्मिका कथा प्रस्तुता विद्यते। मतलब इस पाठ में, इस पाठ में आलस्य नाम के दोष को निरूपण करने वाले, आलस्य नाम के दोष को निरूपण करने वाले व्यंग्यात्मक रूप में, किस रूप में? व्यंग्यात्मक रूप में, मतलब कि किसी का मजाक उड़ाते है ना, है ना, उड़ाने वाले भाव से व्यंग्यात्मक रूप में कथा प्रस्तुत है। तो बच्चों ये बताओ कि इस पाठ में हम लोग किस, किस दोष के बारे में पढ़ने वाले हैं? इस पाठ में हम लोग किस दोष के बारे में पढ़ने वाले हैं? तो आप कहेंगे सर हम इस पाठ में आलस्य नाम के दोष के बारे में पढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। कहते हैं बच्चों नीतिकार आलसस्य निरूपणम मन्यते, है ना, आ, रिपु क्या लिखें, रिपु रूपम मन्यते। रिपु रूपम मतलब होता है शत्रु बच्चों, क्या होता है? शत्रु। तो नीतिकार आलसस्य है ना, रिपु क्या लिखा, रिपु रूपम मन्यते, यानी नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? जल्दी बताओ, नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? नीतिकार आलस्य को शत्रु मानते हैं। नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? शत्रु। सर ये नीतिकार कौन है? नीतिकार एक आ, आ, मतलब कि ऐसे एक संस्कृत में ही हैं, कवि हैं, आचार्य, आचार्य कुछ नाम है उनका, उन्हें नीतिकार कहा गया है। हमेशा आपसे यही पूछा जाएगा कि नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? नीतिकार आलस्य को शत्रु मानते हैं। बच्चों मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु क्या है? और आपसे पूछा जाए मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु क्या है, तो वो उसका आलस्य है। क्या लगता है आपको कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको लगता है गुरुजी यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए मैं बता सकती हूँ या मैं बता सकता हूँ? कमेंट बॉक्स में जल्दी लिखो। यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए क्या आप बता दोगे? यस सर। <laughs> चाहे ये पूछा जाए कि हमारा जो अलस कथा पाठ है उसके लेखक कौन है? विद्यापति। विद्यापति किस भाषा के कवि हैं? मैथिल भाषा के। अलसकथा पाठ कहाँ से लिया गया है? पुरुष परीक्षा ग्रंथ से। पुरुष परीक्षा ग्रंथ, पुरुष परीक्षा ग्रंथ में किसके गुणों का वर्णन है? मानव के गुणों का। किसके निराकरण का वर्णन है? तो दोष निराकरण का वर्णन है, दोष निराकरण का वर्णन है। अलसकथा पाठ किस रूप में है? व्यंग्यात्मक रूप में। किस रूप में है? व्यंग्यात्मक रूप में।
विद्यापति मैथिल भाषा के साथ साथ और किस भाषा के जानकार हैं? संस्कृत भाषा के। पुरुष परीक्षा ग्रंथ किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है, लिखा गया है। ठीक है, लग रहा है बन जाएगा? Yes sir, yes sir, yes sir. कोई भी क्वेश्चन बच्चों नहीं छूट सकता है। नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? नीतिकार आलस्य को शत्रु मानते हैं। क्या मानते हैं बच्चों? शत्रु मानते हैं। अब आइए हम आपको पूरी कहानी सुनाते हैं। क्या सुनाते हैं बच्चों? कहानी। क्या सुनाते हैं बताओ? कहानी। क्या सुनाते हैं बच्चों? कहानी सुनाते हैं। सुना दें? यस बच्चों, मैं आपको कहानी सुनाता हूं। एक मिथिला में, है ना, मिथिला में, मिथिला में वीरेश्वर नाम का एक मंत्री था। एग्जाम में पूछा जाएगा मिथिला का मंत्री कौन था? तो बच्चों मिथिला में वीरेश्वर नाम का एक मंत्री था। कौन था बच्चों? वीरेश्वर नाम का एक मंत्री था। कहाँ था बच्चों? मिथिला में। ठीक है, और यह जो था वीरेश्वर नाम का जो मंत्री था, ये बच्चों दानशील था। ये क्या था? दानशील था और इसके मन में करुणा थी, मतलब कारुणिक था। दानशील और कारुणिक था। कौन था बच्चों? मिथिला का मंत्री जिसका नाम था वीरेश्वर। यह अनाथों को, यह अनाथों को भोजन देता था, जिसके आ, मतलब कोई नहीं है उसको भोजन देता था, उसे वस्त्र दान देता था। तो बच्चों इन्होंने अनाथों के साथ साथ इन्होंने आलसियों के लिए भी भोजन का प्रबंध किया था। एक घर में बच्चों, <clears throat> एक घर में आलसियों के लिए भी भोजन का प्रबंध किया था और यहां रह करके आलसियों को ये भोजन देते थे। ठीक है ना, आलसियों को क्या देते थे बताओ? भोजन देते थे। आलसियों को ये क्या खिलाते थे? भोजन देते थे, है ना। आलसियों को क्या देते थे बच्चों? भोजन देते थे। तो चलो हम एक पढ़ के ही सुनाते हैं, आपको ज्यादा मजा आएगा, नहीं तो पहले सुना देंगे तो फिर बाद में मजा नहीं आएगा। <laughs> ठीक है, आ जाओ बच्चों यहाँ सुनते हैं, आ जाओ, नहीं तो फिर मजा खराब हो जाएगा। आ जाओ पढ़ते हैं। कहते हैं बच्चों सबसे पहला लाइन में आसित मतलब था, आसित मिथिलायाम वीरेश्वरो नाम मंत्री, मतलब वीरेश्वर नाम का मंत्री कहाँ था? मिथिला में। मिथिला का मंत्री कौन था? वीरेश्वर। कहते हैं सौ च मतलब कि च मतलब और, और सौ मतलब वह, वह, वह स्वभाव है ना, सौ च स्वभावाद दानशील कारुणिक है ना, वह बच्चों स्वभाव से कैसा था? तो स्वभाव से वो दानशील था और कारुणिक, जिसके मन में करुणा हो, जो दूसरे को दुख को देखकर दुख समझे, हम उसे कारुणिक इंसान कहते हैं। आगे कहते हैं सर, है ना, सर्वेभ्यो मतलब सभी को, है ना, सर्वेभ्यो दुर्गतेभ्यो, है ना, अनाथेभ्यश्च, कहते हैं कि सभी दुर्भाना जो दुर्गति में है, जिसकी गति अच्छी नहीं है, जिसे खाने पीने नहीं मिलता है, और जो अनाथ हैं, प्रत्य, है ना, प्रत्यय क्या लिखा है, प्रत्यय, है ना, प्रत्यय हिमक्षा भोजनम, उसे प्रत्यय, है ना, प्रत्यय हिमिक्षा भोजनम दापत्य, है ना, दापत्यति, क्या लिखा है, दापत्यति, उसे यह इच्छा भोजन कराता है, वह इसे इच्छा भोजन कराता है। तो बच्चों जल्दी बताओ कि जो लोग दुर्गति प्राप्त हैं और जो लोग अनाथ हैं, उसको इच्छा भोजन कौन कराता है? जो मांगो वो वो खाने देता था कौन? वीरेश्वर। कौन बच्चों? वीरेश्वर। आए कहते हैं, है ना, तन मध्य मतलब उसके बीच में, तन मध्य आलस्यभ्यो आलस्यभ्यो, है ना, तन तन मध्यो आलस्यभ्यो अन्य वस्त्रे दापत्य। और बच्चों, वह उसके बीच में आलसियों को भी वस्त्र और अन्न देता था। आलसियों को भी क्या देता था बताओ? बच्चों, इच्छा भोजन किसे देता था? इच्छा भोजन तो इच्छा भोजन देता था अनाथों को। किसको? अनाथों को इच्छा भोजन देता था और उसके बीच में अन्न और वस्त्र किसे दान करता था? अन्न और वस्त्र किसे दान करता था? जल्दी बताओ। अन्न और वस्त्र किसे दान करता था? तो जो आलसी लोग थे उसे अन्न और वस्त्र दान करता था। जो आलसी लोग थे उसे अन्न और वस्त्र दान करता था। बच्चों, आलसी लोग, क्या आपने कभी आलसी को देखा है? क्या आपके घर में कोई आलसी है? हाँ सर, मैं एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ आलसी की। दो मित्र आलसी थे, दोनों पेड़ के नीचे सोए थे। दो मित्र आलसी थे, दोनों पेड़ के नीचे सोए थे। दो मित्र आलसी थे, दो मित्र आलसी थे, दोनों पेड़ के नीचे सोए थे। ध्यान से सुनना, दोनों पेड़ के नीचे सोए थे, दोनों पेड़ के नीचे सोए थे, है ना। कौन सा पेड़ था? तो आम का पेड़ था। और यहाँ पर एक के पेट पर आम गिर गया। एक के पेट पर क्या गिर गया? आम गिर गया। तो ये जिसके पेट पर आम गिरा है छोटा सा, वो ये कह रहा है दूसरे वाले को कि मेरे पेट से आम उठाकर मुझे दो। आम या बैर मान लो बच्चों, बैर मान लो, आम तो गिरेगा तो पेट फट जाएगा ना, तो मान लो बैर गिरा था। क्या गिरा था बच्चों? बैर। तो बैर गिरा तो ये दूसरे आलसी से कहता है कि मेरे पेट पर गिरा बैर उठा के मेरे मुंह में डाल दो। सोचो कितना आलसी है। और दूसरा आलसी कहता है कि मेरा मुंह कुत्ता चाट रहा है। इसका मुंह कौन चाट रहा था? इसका मुंह कुत्ता चाट रहा था। तो दूसरा आलसी कहता है कि मेरा मुंह कुत्ता चाट रहा है, पहले तुम कुत्ता को हटाओ तब मैं तुम्हारा बेर उठाकर मुंह में डालूंगा। तो ऐसे आलसी लोग हैं। <laughs> ऐसे आलसी लोग हैं कि एक किसी के पेट ना, पेट पर बैर गिर गया तो खुद से उठा के नहीं खा सकता, इसे कह रहा है कि उठा के दे दो। और दूसरा कह रहा है मेरा मुंह कुत्ता चाट रहा है, कुत्ता को भी नहीं हटाना। इतना आलसी है कि कुत्ता मुंह चाट रहा है तो कुत्ता को भी नहीं हटाना। भाई साहब कहाँ से आए हो? तो ऐसे लोग आलसी होते हैं, ठीक है। खैर यहाँ पर वो आलसी नहीं है, यहाँ दूसरा आलसी है। आइए हम बात करते हैं यहाँ के आलसी की। यहाँ के आलसी की बात करते हैं। कहते हैं कि <clears throat> निर्गति नाम चह, निर्गति नाम सर्वे आलसम आलसः प्रथमो मतः। कहते हैं बच्चों की निर्गति नाम, जिसकी निर्गति है यानी जिसकी गति अच्छी नहीं है, जिसकी गति अच्छी नहीं है, कहते हैं, और उन सब में कहते हैं निर्गति नाम च सर्वे, सर्वे है ना, सर्वे सर्वेश सर्वे सामलसः प्रथमो मतः। कहते हैं कि बच्चों, जितने भी निर्गति प्राप्त लोग हैं, उसमें सबसे प्रथम आलस्य हैं। जितने भी निर्गति वाले लोग हैं, जिसकी निर्गति देख रहे हैं आसपास में खाने पीने नहीं मिल रहा है, उसमें सबसे प्रथम स्थान पर कौन है बताओ? तो जितने भी निर्गति प्राप्त लोग हैं, उसमें सबसे प्रथम स्थान पर है आलसी। प्रथम स्थान पर कौन है बच्चों? आलसी हैं। कहते हैं किनचिम क्षमते कुर्तः, किनचिम क्षमते मतलब कुछ भी करने का क्षमता नहीं है, कुछ भी करने का उनमें क्षमता नहीं है। कहते हैं जाठरे नाम अपि वहीना, वहीना मतलब होता है आग लगना और जना, और जठर मतलब होता है पेट, पेट में आग लगने पर भी वो कुछ नहीं करते, पेट में आग लगने पर भी वो कुछ नहीं करते। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि पेट में आग लगने पर भी कौन कुछ नहीं करते हैं, पेट में आग लगने पर भी कौन कुछ नहीं करते हैं, तो कहना बच्चों आलसी। क्या कहना? आलसी। आलसी जो है वो पेट में आग लगने पर भी कुछ नहीं करते, इतने आलसी हैं कि अपने खाने तक का प्रबंध नहीं करते। इसलिए कहते हैं कि निर्गति नाम च सर्वे माना सर्वे सामलसः प्रथमो मतः कंचिम क्षमते कुर्ते जाठिर नाम अपि वहिना। मतलब पेट में आग लगने के बाद भी आलसी पुरुष कुछ भी नहीं कर सकते हैं। यहां तक समझ में आ गया बच्चों? अगर कोई भी प्रश्न यहां से पूछा जाए, मेरे बच्चे से अगर कोई भी प्रश्न पूछा जाए तो क्या आप बता दोगे? हाँ सर, क्या पूछा जाएगा? क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि मिथिला का मंत्री कौन था? उत्तर वीरेश्वर। वीरेश्वर कहाँ का मंत्री था? मिथिला का। वह वह है ना, इच्छा भोजन, अनाथों को इच्छा भोजन कौन कराता था? वीरेश्वर, है ना। कहते हैं कि अन्न और वस्त्र, वीरेश्वर अन्न और वस्त्र किसे दान देता था? आलसियों को। अन्न और वस्त्र किसे दान देता था? आलसियों को। आलसियों को अन्न और वस्त्र दान कौन देता था? वीरेश्वर। कहते हैं जितने भी निर्गति प्राप्त लोग हैं उसमें पहले स्थान पर कौन है? आलसी। पेट में आग लगने पर भी कुछ नहीं कर सकते हैं कौन? आलसी। ठीक है, तो बच्चों मुझे पूरा भरोसा है आपके ऊपर कि इस यहां से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो मेरा बच्चा सबसे पहले आपका आंसर आएगा, बहुत अच्छा आंसर आएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या लिखा गया है, अब यहां से स्टार्ट होता है। मेरे बच्चों कहते हैं, ठीक है, यहां से स्टार्ट करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि एक स्लाइड गायब हो गया इसमें से। आ, ठीक है बच्चों, कहते हैं, ध्यान देते हैं, कहते हैं बच्चों कि ततो आलसा पुरुषाणाम, ततो आलसा पुरुषाणाम, ततो आलसा पुरुषाणाम तस्टे लाभ श्रुत्वा नहीं बच्चों, हाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ वीरेश्वर क्या करता है? वीरेश्वर आलसी को इच्छा भोजन, आलसियों को भोजन कराता है, अन्न देता है और वस्त्र देता है। तो कहते हैं बच्चों की ततो आलसा पुरुषा नाम तस्ते लाभ श्रुत्वा, तब आलसी पुरुष के इस लाभ को सुनकर, ततो मतलब तब, आलस मतलब आलसी, पुरुषा नाम मतलब पुरुषों के, ततेष्ट लाभ मतलब होने वाले लाभ को, श्रुत्वा मतलब सुनकर, बहु मतलब बहुत सारे, बहव अस्तुंद, क्या लिखा है? बहव अस्तुंद, अस्तुंद परिमृत जास्त्र, है ना, वह क्या लिखा है? वर्तुली, आ, ब, वर्तुली बभुव यतः। कहते हैं कि आलसियों के इस लाभ को सुनकर, इस लाभ को सुनकर बहवह मतलब बड़े बारे, स्तुंद मतलब पेट वाले, पेट वाले जो लोग हैं, इस लाभ को सुनकर जितने भी बड़े बड़े पेट वाले लोग हैं यानी पेटू लोग हैं, वो सब बच्चों कहाँ चल गए बताओ? वो सब कहाँ चल गए? वो सभी कहाँ चल गए? तो वो सभी चल गए अलसशाला में। कहाँ चल गए वो सभी? एक सेकंड, कोई पेज तो हटा नहीं है ना। वे सभी अलसशाला में चले गए। एक सेकंड रुको। इस बात को सुनकर कि वीरेश्वर जो है आलसियों को फ्री में भोजन दे रहा है, तो इस बात को सुनकर बहुत सारे बड़े बड़े पेट वाले लोग वहां पहुंच गए, है ना। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़े जी। यस सर। कहते हैं आगे लिखते हैं कि स्थिति सो के मूला ही, है ना, स्थिति सो के मूला ही सर्वेषामपि संहते सजाति नाम सुखम दृष्ट्वा के न धावंती जात्वः। इसका मतलब समझिए बच्चों, कहते हैं कि स्थिति सो की मूला ही, है ना, स्थिति है ना, स्थिति सो की मूला मतलब होता है सुंदर, सुंदर ही सर्वेमपि संहते। कहते हैं बच्चों कि आपकी स्थिति सुंदर देखकर, आपकी स्थिति सुंदर देखकर, आपके पास पैसा है, आपके पास गाड़ी है, आपके पास अच्छा अच्छा खाने का है, तो कौन नहीं आपके पास आएगा बताइए। कहते हैं कि स्थिति शोके मूला ही सर्वे मा संहते सजाति नाम सुखम दृष्टवा के न धावंती जातव। सजाति नाम मतलब कि समान जाति वाले सुख दृष्टा, है ना, समान जाति वाले लोगों को सुख में देखकर, दृष्टवा मतलब देखकर, के न, के न मतलब कौन नहीं, धावंती मतलब दौड़ कर, जंतवा मतलब जाएगा, कौन नहीं जाएगा। तो बच्चों किसके सुख को देखकर? तो सर देखा कि वीरेश्वर नाम का मंत्री एक alas katha मतलब अलसशाला में सभी आलसी लोगों को फ्री में खिला रहा है, फ्री में कपड़ा दे रहा है, तो और सब भी लोग देखकर, और सब भी लोग देखकर, जितने भी पेटू पेटू लोग थे जो फ्री में खाना चाहते थे, सब पहुंच गए। <laughs> जो फ्री में खाना चाहते थे, सब पहुँच गए। इसलिए कहते हैं कि स्थिति सो के मूला हुई। अच्छी स्थिति देखकर सर्वेमपि सनहते, सब कोई साथ चाहता है। अच्छी स्थिति देखकर सब कोई साथ चाहता है। सजाति नाम मतलब एक ही जाति के सुखम दृष्टवा लोगों को सुख में देखकर केना धावंती जातवा, कौन नहीं जाएगा? तो बच्चों, अब क्या होने लगा? जल्दी बताओ, अब क्या होने लगा? सर, अब क्या होने लगा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर फ्री में भोजन खाने जाने लगे, क्योंकि वीरेश्वर जो था सिर्फ़ आलसियों को भोजन दे रहा था। जो सही आलसी हैं उसी को भोजन दे रहा था, लेकिन अब सब लोग दौड़कर आ गए। ठीक है ना? चलो आगे लिखते हैं बच्चों। <clears throat> आगे लिखते हैं कि पश्चादलसानाम पश्चादलसानाम मतलब यहाँ पर पश्चादलसानाम सुखम दृष्ट्वा धूर्ता अपि कृत्रिम आलस्य दर्शित्वा भोजनम गृहंती। कहते हैं बच्चों कि उसके आलसों और आलसियों के सुख को देखकर, सुख को देखकर धूर्ता अपि मतलब धूर्त लोग, यानी ठग लोग ठग लोग भी कृत्रिम आलस्य, कृत्रिम मतलब होता है बनावटी आलस, बनावटी आलस्य, दर्शित्वा मतलब कि दर्शन है ना, दर्शित्वा मतलब दिखाकर भोजन ग्रहण करने लगे। और क्या होने लगे कि जो सही में आलसी नहीं थे वो भी ढोंग करने लगे कि हम भी आलसी हैं, और जाकर के क्या करने लगे बच्चों, भोजन ग्रहण करने लगे। एग्ज़ाम में पूछा जाएगा कि बच्चों कृत्रिम आलस्य को धारण किसने किया था? कृत्रिम आलस्य को धारण किसने किया था? तो कहना बच्चों धूर्त लोग। किसने किया था? धूर्त लोग। धूर्त लोग क्या बन गए? झूठ मूठ का आलसी बन गए और जाकर बोले हम भी खाएँगे, हम भी खाएँगे, उसको भी खाने मिलने लगा। आए कहते हैं कि है ना, कहते हैं कि तदंतर आना, तदंतर ना, तदंतर मल, तदंतरम अलसा ना, तदंतरम अलसासालय बहु ना, बहुद्रव्यम दृष्टवा दृष्टवा। कहते हैं बच्चों तब क्या होने लगा कि अलसशाला में बहुत सारे द्रव का खर्चा होने लगा। यानी आलसशाला में जहाँ दस लोग खा रहे थे वहाँ अब दो सौ लोग खाएँगे तो बच्चों खर्चा बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? तो कहते हैं वहाँ का खर्चा बढ़ गया। कहते हैं कि तन्नियोगी पुरुष है, मतलब जो नियोग ना, जो नियुक्त पुरुष थे, जिन्हें जिन्हें वीरेश्वर ने वहाँ पर रखा था खाना खिलाने के लिए, नियोगी पुरुष है ना, कहते हैं कि तन्नियोगी पुरुष परामिष्ट, तब उन्होंने बच्चों परामिष्ट किया, यानी तब उन्होंने क्या किया, बैठ करके फैसला किया, फैसला किया, यदछम बुद्ध्या करुणा केवलम ना, केवलम आलस्यभ्ये स्वामी वस्तुनि दाप्यति। कहते हैं कि हमारे जो स्वामी हैं, हमारे जो मालिक हैं, हमारे जो मालिक हैं, उन्होंने केवल आलसियों के लिए यह भोजन प्रबंध किया है, केवल आलसियों के लिए यह भोजन प्रबंध किया है, केवल आलसियों के लिए। कहते हैं कि कपटाना आलसना, कहते हैं कि कपटा आ, आ, क, कपटेना आलसा अपि, कहते हैं कि कपटी आलस्य भी गृहंती इट्स ना, इत्य अस्माकम प्रमादः, कहते हैं बच्चों की कपट वाले जो आलस्य हैं, कपट वाले जो आलस्य हैं, जिन्होंने कपट का आलस्य धारण किया है, उसको उसको पहचानना हमारा धर्म है। उसे पहचानना हमारा क्या है बच्चों? धर्म है। उसको पहचानना हमारा धर्म है। यदि भवती, कहते हैं कि यदि भवती, यदि होता है, यदि भवती, है ना, यदि भवती तदाल स्वरूप नाम परीक्षा कुर्मे, कहते हैं कि, है ना, कहते हैं बच्चों तब इनका क्या होना चाहिए? यदि संभव है तो इनकी परीक्षा हो, यदि संभव है तो इनकी क्या होनी चाहिए बच्चों बताओ? इनकी परीक्षा होनी चाहिए। कहते हैं कि इति परामृदस्य, है ना, प्र, आ, कहते हैं कि इति इति पराम परामर्श, मतलब इस परामर्श से प्र प्र प्रसुप्तेषु मतलब कि सूत मतलब कि सोए हुए आलसा ना, क्या लिखते हैं, आलसा, है ना, अलस शालायाम तन्नियोगी पुरुष, वही मतलब होता है अग्नि दापित्व निरु, है ना, निरुप निरुप यामसुः। कहते हैं कि इस विचार से, इस विचार से अलस शाला में जो लोग सोए थे, जितने भी आलसी लोग सोए थे, उसमें क्या लगा दिया, जल्दी बताओ, इसमें क्या लगा दिया, क्या लगा दिया, जल्दी बताओ। <laughs> तो कहते हैं कि जितने भी लोग घर में सोए थे, जितने भी लोग घर में सोए थे, यहाँ पर कुछ असली आलसी थे और कुछ नकली आलसी थे, इसके ऊपर में क्या लगा दिया बताओ, इसके ऊपर में क्या लगा दिया गुरुजी? इस घर में आग लगा दिया, इस घर में आग लगा दिया गया। एग्जाम में पूछा जाएगा आलसियों की पहचान करने के लिए क्या किया गया, तो कहना बच्चों आलसियों की पहचान करने के लिए आग लगा दिया गया। अगर पूछा जाए कि अलसशाला में आग किसने लगाई, तो आंसर कहना बच्चों आग किसने लगाई, तो आंसर कहना नियोगी पुरुषों ने, नियोगी पुरुषों ने। अब आपसे पूछा जाए ये सर नियोगी पुरुष क्या होता है, नियोगी पुरुष मतलब होता है वे लोग, वे लोग जिसको अलसशाला में भोजन खिलाने के लिए रखा गया था कि आप जो भी आलसी लोग आएंगे उसको भोजन खिलाइएगा और कपड़ा दे दीजिएगा ताकि रात को अच्छे से सो सके। ठीक है, अब बच्चों इसकी परीक्षा लेने के लिए कि इस घर में जो इतने आलसी हैं इसमें असली आलसी कितने हैं और नकली आलसी कितने हैं, तो इस घर में क्या लगा दिया गया बच्चों? <laughs> आग लगा दिया गया। अब बताओ आग लगाने पर क्या हुआ होगा, सोचकर बताओ जल्दी से क्या होगा होगा। सर जितने भी नकली आलसी थे वो मरने के डर से तुरंत भाग गए होंगे, मरने के डर से तुरंत भाग गए होंगे, लेकिन कुछ आलसी तो बचे होंगे जो अंत तक रहे होंगे। तो चलिए बच्चों अब देख रहे हैं कि वीरेश्वर नाम का एक मंत्री था जो फ्री में भोजन देता था आलसियों को, और फ्री में भोजन को देखकर अच्छे अच्छे लोग भी आल अना की ये ढोंग रचा करके हम भी आलसी हैं, वहां पर भोजन करने आ गए। तब जो वहां पर नियुक्त पुरुष थे जो उन्हें भोजन खिलाते थे, उन्होंने विचार किया अगर ऐसा रहा कि जो आलसी नहीं भी हैं वो भी फ्री का आलसी दिखाकर आके भोजन करके जा रहे हैं, कोई तो उपाय होगा, कोई तो उपाय होगा। तो आलसियों की पहचान कैसे की गई जल्दी बताओ, आलसियों की पहचान कैसे की गई? तो अलसशाला में आग लगाकर।
अलसशाला में आग लगाकर। अब देखिए बच्चों क्या होता है। अब देखें गुरु जी क्या होता है। कहते हैं कि तदो, है ना, कहते हैं कि ततो मतलब तब, कहते हैं बच्चों की ततो, है ना, गृह लगनम मतलब गृह में लगनम मतलब आग लगकर प्रविद्ध मग्नि, है ना, प्रमिद्ध प्रवृद्धम अग्नि दृष्टवा धूर्तो सर्वे पलायति। <laughs> कहते हैं कि बच्चों घर में आग को लग ना, आग लगा देखकर सभी धूर्त, पलायंती मतलब होता है भाग जाना, सभी धूर्त भाग गए। आग घर में लगी आग को देखकर कौन भाग गए, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो कहना बच्चों धूर्त भाग गए। कहते हैं कि पश्चा, कहते हैं बच्चों पश्चादिलसना, पश्चादिश दलसा अपि, है ना, कहते हैं कि पश्चा दिस दलसा अपि पलायंती, कहते हैं कि बहुत सारे तो आलसी भी भाग गए। <laughs> एक तो पहले धूर्त भाग गए, फिर तो बहुत सारे आलसी भी भाग गए, आलसी भी भाग गए। कहते हैं कि चतवारह मतलब चार, <clears throat> चतवारह मतलब चार पुरुषा, कहते हैं कि चतवारह पुरुषास्त्र, है ना, कहते हैं कि चतवारह मतलब चार, पुरुषा पुरुषा पुरुषात त्रेव सुप्तः परस्परम, है ना, कहते हैं कि परस्पर परस्परम आलापयंती, कहते हैं कि चार पुरुष थे जो आपस में बात कर रहे थे, चार पुरुष थे जो आपस में बात कर रहे थे। एकेन वस्त्रावृत मुखेन नोक्तम, कहते हैं कि एक ने मुंह में वस्त्र लेकर के, मतलब कि इतने आलसी हैं कि जो मुंह पर वस्त्र ढका था, ढक कर सोए थे, उस वस्त्र को भी नहीं हटाए, मुंह में वस्त्र लेकर के ही कहते हैं अहो कथ्यम कोलाहल, यह कैसा कोलाहल है। बच्चों सभी आलसी भाग गए, कितना बचा बताओ? सभी आलसी भाग गए, कितना बचा? <laughs> सभी आलसी भाग गए इस घर से, कितने बचे हैं? चार बचे हैं। और चार क्या कर रहे हैं? आपस में बातचीत कर रहे हैं। चार आपस में बातचीत कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं। तो पहला जो है उन्होंने बच्चों मुंह में कपड़ा ढककर कहते अहो कथ्यम कोलाहल, यह कैसा कोलाहल है। सोचो भैया, सोचो सोचो कितना आलसी है, लोग जान बचाकर भाग रहे हैं <laughs> और ये कह रहा है कैसा कोलाहल है। कहते हैं अहो कथ्यम कोलाहल, है ना। तो फिर कहते हैं मतलब कैसा शोरगुल है। तो दूसरा कहते हैं बच्चों एग्जाम में पूछा जाएगा कि किसने बोला था अहो कथ्यम कोलाहल, तो कहना प्रथम पुरुष ने, पहले पुरुष ने बोला था अहो कथ्यम कोलाहल, कैसा शोरगुल हो रहा है। जब सब भागेंगे, जब आग लग जाएगा और सब भागेंगे तो नहीं होता हल्ला, भागो भागो बोलते हैं कथ्यम कोलाहल। फिर दूसरा कहते हैं तर्कयते यदस्मिन, ऐसा लगता है गृहे अग्नि अग्नि लगो सती, ऐसा लगता है कि इस घर में आग लग गया है। <laughs> दूसरा क्या कह रहा है?
दूसरा कह रहा है कि ऐसा लग रहा है कि इस घर में आग लगी है। तो बच्चों पहले ने बोला कथम है ना कि यह कैसा शोरगुल है, और दूसरे ने कहा लगता है आग लग गई है। अब तीसरा सुनना कितना कॉमेडी है, है ना, मतलब मर रहा है इंसान। कहते हैं तीर्तेनोक्तम, तीसरे ने कहा को अपि तथा धार्मिको नास्ति यह इमानी जलाद्रवेशो भी कहना, आ, कहते हैं कि को अपि तथा धार्मिको नास्ति य, है ना, य, य इदानी जलाद्रवेशो भी कटे कटे है ना, कटेर है ना, क्या लिखते हैं, कटेरवस्मान प्रावृणोति। कहते हैं कि कोई धार्मिक पुरुष नहीं है, यहां आसपास कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो जल द्रव मतलब कि जल से, जल से भीगे हुए, है ना, क्या लिखते हैं, कटे आ, कटेरवा आसमान मतलब होता है कि कंबल, कंबल या दरी, दरी को हमारे ऊपर ढक दे। कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो जल से भीगे हुए कंबल को या बोरा को या दरी को हमारे ऊपर रख दे। सोचो भाई साहब, अभी भी भागना नहीं चाह रहा है, इतने आलसी हैं कि अभी भी भागना नहीं सोच रहा है, सोच रहा है कि आग लगा है लगने दो, बस कोई ऊपर से हमें ढक दे कपड़ा से तो हम बच जाएंगे। फिर देखो चौथा क्या कहता है, चलो कहते हैं बच्चों चतुर्थे नोक्तम, चौथे ने कहा अये वाचालः कीत वचनानि, क्या बात कर रहे हो, वक्तु है ना, वक्तु सक्तु न था तुसी कथ्यम न तिष्ठत। कहते हैं अरे वाचालो तुम लोग कितना बात करते हो, चुपचाप नहीं रह सकते। <laughs> भाई साहब पढ़ाना छोड़ देंगे, इतनी हंसी आ रही है, इतनी हंसी आ रही है। कह रहा है कि अरे वाचालो कितना बोल रहे हो, तुम लोग चुपचाप नहीं रह सकते। जान जा रहा है आदमी का <laughs> आदमी का जान जा रहा है, आदमी भाग रहे हैं। अब देखो बच्चों ये चारों कितने कॉमेडी हैं, कितने कॉमेडी हैं। पहला फर्स्ट देखो कितने कॉमेडी हैं, जान जा रहा है, घर में आग लगी है, पहला है, दूसरा है, ठीक है, तीसरा है भाई साहब, तीसरा ऐसा होगा, और चौथा का तो समझो मुंह ही नहीं होगा, इतना खतरनाक आदमी है, ऐसा मुंह बना देते हैं, ठीक है ना। चौथा है, पहले ने क्या बोला, पहले ने बोला, पहले ने बोला कि कैसा शोरगुल है, पहले ने बोला कैसा शोरगुल हो रहा है। दूसरे ने क्या बोला, दूसरे ने बोला <laughs> दूसरे ने बोला लगता है घर में आग लगी है, लगता है घर में, घर में क्या लगी है, आग लगी है। बच्चों देखो पहले मुंह ढांक करके, ये कोई मुंह नहीं खोला है, सब लोग ना ऐसे करके ओढ़ लिए हैं, ओढ़ करके अंदर से बोल रहे हैं, देख भी नहीं रहे हैं कि आग लगा है। इतने आलसी लोग होते हैं। तीसरा कह रहा है कि आग लगा है तो क्या दिक्कत है, कोई धार्मिक इंसान नहीं है जो हमारे ऊपर भीगा हुआ कंबल डाल दे ताकि हम बच जाएं, मरे नहीं।
ये कहते हैं आसपास कोई धार्मिक पुरुष नहीं है, कोई धार्मिक पुरुष नहीं है, कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो हमारे ऊपर कंबल डाल दे। चौथे ने क्या बोला बोलो, एग्ज़ाम में पूछा जाएगा कि चौथे आलसी ने क्या बोला था। चौथे आलसी ने क्या बोला था? <laughs> चौथे आलसी ने बोला, अरे वाचालो कितना बोलते हो, तुम लोग चुप नहीं रह सकते। अरे वाचालो कितना बोलते हो, तुम लोग चुप नहीं रह सकते। <laughs> तो बच्चों ये चारों आलसी ने कहा था। आप सुन करके मुझे मन लगता है, ऐसा लग रहा है कि पढ़ाना छोड़ दें। <laughs> ठीक है, यही चारों आलसियों ने बोला। पहले ने बोला कैसा कोलाहल है, दूसरे ने बोला लगता है आग लगी है, तीसरे ने कहा, तीसरे ने कहा कि कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो हमारे ऊपर भींगा कंबल डाल दे, और चौथे पुरुष ने कहा अरे वाचालो तुम लोग कितना बोलते हो। ठीक है, अब बच्चों आगे बढ़ जाएँ, आगे बढ़ते हैं। कहते हैं आगे लिखा गया है, आगे लिखा गया है कि ततश्रुतम, है ना, कहते हैं बच्चों कि तत, तत स्वातु, है ना, तत्व, है ना, क्या लिखते हैं, तत, तत स्वतारणापि तेषामेव परस्परमालाप श्रुत्वा वहिना च। कहते हैं कि उनके बीच के, कहते हैं बच्चों कि तब उनके बीच के बात को सुनकर परस्पर, है ना, परस्पर लाभ मतलब होता है उनके बात को सुनकर, श्रुत्वा वहिनम च प्रविध, वहिनम च और अग्नि को बढ़ते हुए देखकर, अग्नि को बढ़ते हुए देखकर प्रतिष्ठ्यंतः दृष्टवा नियोगी पुरुष, कहते हैं कि नियोगी पुरुष, नियोगी पुरुषे वर्धभ्यन, है ना, वर्धभ्येन चत्वारो, चत्वारो आलस्य केशवः, केशवा, है ना, क्या लिखते हैं, केशवा वाकृष्ट गृहत्वा गृदाम बहिकृत। कहते हैं कि उनके बातों को सुनकर और अग्नि को बढ़ते हुए देखकर, उनके बातों को सुनकर जो योगी पुरुष थे, जो नियोगी पुरुष थे जो आसपास में, उन्होंने उनकी बात को सुना कि यार दे तो लग रहा है अभी भी निकलने, है ना, अभी भी निकलने वाला नहीं है। उनके बात को सुनकर, उनके और अग्नि को बढ़ते हुए देखकर और ऊपर से गिरते हुए देखकर उनके बाल को पकड़कर उन्हें खींच करके घर से बाहर निकाला। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि बच्चों चारों आलसियों को कैसे निकाला गया, पूछा जाएगा कि चारों आलसियों को कैसे निकाला गया, तो कहना बच्चों केस पकड़कर। क्या पकड़कर बताओ, क्या पकड़कर बताओ, केस पकड़कर निकाला गया। किसने निकाला आलसियों को, किसने निकाला घर से, जो अलस साला था आलसियों को किसने निकाला, तो कहना बच्चों है ना नियोगी पुरुषों ने। किसने निकाला, नियोगी पुरुषों ने, मतलब जिन्होंने आग लगाया था उन्होंने ही इन्हें निकाला, नियोगी पुरुषों ने इन्हें निकाला बच्चों। और कहते हैं कि है ना पश्चाता न लोकते है ना, तेरनियो भो, है ना, क्या लिखते हैं कि आ, आ, तेरनी योभिगी पठितम, उसके बाद नियोगी पुरुषों ने पढ़ा, उसके बाद नियोगी पुरुषों ने कहीं पर लिखा हुआ पढ़ा, उसके बाद उनको बाहर निकालकर नियोगी पुरुषों ने पढ़ा, पतिरेव गति स्त्री नाम बालनाम जननी गति, है ना, जननी गति, आ, आलसा नाम गति, आलसा नाम गति काश्ची लोक है कारुणिक बिना। इसका अर्थ समझिए बच्चों। उसके बाद नियोगी पुरुषों ने पढ़ा कि पतिरेव गति, पतिरेव गति स्त्री नाम, मतलब कि गति मतलब होता है रक्षक, गति मतलब क्या होता है बच्चों? रक्षक। गति मतलब होता है रक्षक। कहते हैं कि पतिरेव गति स्त्री नाम, स्त्रियों के रक्षक कौन है? स्त्रियों के रक्षक कौन है बताइए। तब आलसी पुरुषों ने पढ़ा कि स्त्रियों के रक्षक कौन है, स्त्रियों के रक्षक कौन है? तो आंसर आया स्त्री के रक्षक हैं उनके पति। स्त्री के रक्षक कौन है? उनके पति हैं। स्त्री के रक्षक उनके पति हैं। बालना क्या लिखते हैं? बालनाम, बाल का नाम होना चाहिए बच्चों, बाल का नाम, बाल का नाम, बाल का नाम जननी गति। और जो बच्चा होता है, बच्चे के रक्षक कौन है? तो कहते हैं बाल का नाम जननी गति। जननी मतलब होता है माँ, जननी मतलब क्या होता है बच्चों? माँ। तो बच्चे का रक्षक कौन है? अगर पूछा जाए कि बच्चे का रक्षक कौन है, तो कहना बच्चों बच्चे का रक्षक है माँ, बच्चे का रक्षक है माँ। कहते हैं कि आलसा नाम है ना, नालसा नाम लिखा गया, यहाँ आलसा होगा, आलसा नाम गति, आलसा नाम गति मतलब आलसियों का रक्षक कोई नहीं है। काष्टी लोके मतलब इस लोक में आलसी का जो रक्षक है वो कोई नहीं है कारुणिक बिना। अगर कारुणिक लोग नहीं हो, अगर करुणा वाले लोग नहीं हो, जिसके मन में दया का भाव है वो नहीं हो, तो आलसियों का रक्षक कोई नहीं है। तो बच्चों ऐसे कह सकते हैं कि आलसियों का रक्षक कौन है? कौन है बताओ? आलसियों का रक्षक कौन है? तो कारुणिक लोग। पूछा जाएगा स्त्री का रक्षक, स्त्री का रक्षक कौन है? तो कहना बच्चों स्त्री का रक्षक है पति। कौन है? पति। बालक का रक्षक कौन है? बालक का रक्षक कौन है? बालक का रक्षक कौन है? तो कहना बच्चों माँ। बालक का रक्षक कौन है? माँ। बालक का रक्षक कौन है? माँ। और आलसियों का रक्षक कौन है? आलसियों का रक्षक कौन है? तो कहना बच्चों कि आलसियों का रक्षक है कारुणिक लोग। कौन है? कारुणिक लोग। कारुणिक लोग क्या हैं? आलसियों का रक्षक हैं। तो बच्चों बताओ, जो वहां पर फ्री में, जो वहां पर फ्री में भोजन करने के लिए उतने लोग आ गए थे, उसमें से असली आलसी कितने थे? <laughs> ठीक है, असली आलसी मात्र चार बचे, सब अपनी जान की परवाह किए बगैर भाग गए। असली आलसी वही हैं जो अपने, जो अपने जान की भी परवाह नहीं करते, जो अपने जान की भी परवाह नहीं करते, वही असली आलसी हैं। और असली आलसी मात्र कितने थे? चार थे। ठीक है, तो बच्चों यहां से याद रखना कि स्त्री का रक्षक कौन होता है? तो पति, बालक का रक्षक उसकी माता, और आलसियों का रक्षक होते हैं कारुणिक लोग, जिसके मन में दया आ जाए। अगर कोई भूखा आदमी है उसको देखकर आपको अगर दया आ जाए कि हम उसे कुछ दे देते हैं, समझिए आपके अंदर करुणा है, आपके अंदर करुणा है।
ठीक है बच्चों, आगे बढ़ जाएं तो बताओ इन आलसियों को क्या मिलना चाहिए? इन आलसियों को क्या मिलना चाहिए? कुछ पुरस्कार मिलना चाहिए, हाँ या ना? हाँ या ना बताओ। हाँ सर, कुछ पुरस्कार मिलना चाहिए। कहते हैं कि कहते हैं पश्चातेषु, उसके बाद, उसके बाद मतलब पश्चातेषु चतुर्शालेषु मतलब चारों आलसियों को, चारों आलसियों को तपे अपि अधिकतरम वस्तु मंत्री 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 दापत्यमासः, और उन्हें अधिक वस्तु देकर, उन्हें उन्हें बहुत सारे वस्तु देकर उन्हें क्या किया गया, उन्हें विदा किया गया। तो आलसियों को प्यारे बच्चों क्या किया गया, तो कहते हैं कि अधिकतरम मतलब अधिक वस्तु, अधिक वस्तु किसने दिया, मंत्री ने, हाँ, दापत्य मासः, उन्होंने बहुत सारे वस्तु देकर उन्हें विदा किया। आलसियों को बच्चों क्या दिया गया, बहुत सारे वस्तु दिया गया। तो कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्हें कहानी पूरा <laughs> सर नोबेल पुरस्कार दीजिए <laughs> नोबेल पुरस्कार, बताओ कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको कहानी पूरा याद हो गया? कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको कहानी याद हो गया, जल्दी बताओ, जिनको कहानी याद हो गया, जिनको कहानी याद हो गया, जल्दी बताओ कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको कहानी याद हो गया। सर कहानी क्या है, बहुत आसान कहानी है कि वीरेश्वर नाम का मिथिला में एक मंत्री था जो सर अनाथों को, गरीबों को भोजन खिलाता था और साथ ही साथ जो बहुत आलसी थे, जो कोई काम नहीं कर सकते थे, उनको भी वो भोजन कराते थे और वस्त्र दान देते थे। इस बात को सुनकर आसपास के जितने भी अच्छे लोग थे, जो भी पेटू लोग थे, वो लोग भी झूठ मूठ का बोलने लगे, भैया हम भी आलसी हैं, हमको खिलाइए ना। तो वो लोग भी आलसी बन गए। क्या बन गए? आलसी बन गए, जिसके कारण से वीरेश्वर का खर्चा बढ़ गया। यानी अलसशाला, जहां गाय को रखें उसे गौशाला, जहां आलसियों को रखें उसे अलसशाला कहते हैं, जहां पर पुस्तक रखा जाए उसे पाठशाला कहते हैं, जहां पढ़ा जाए पाठ उसे पाठशाला। तो अलसशाला का खर्चा बढ़ गया। जब खर्चा बढ़ गया तो वहां पर काम करने वाले जो लोग थे, जो खाना बनाते थे, जो खाना खिलाते थे, जो उन्हें कपड़ा देते थे, वो सारे लोगों ने सोचा कि आखिर ऐसा क्या किया जाए, ऐसा क्या किया जाए कि आलसियों में असली कितने आलसी हैं इसकी परीक्षा हो। तो बच्चों बताओ उन्होंने परीक्षा के लिए क्या किया? उन्होंने परीक्षा के लिए क्या किया? परीक्षा के लिए उन्होंने आग लगा दी और आग लगाने पर जितने भी फालतू आलसी थे, जो झूठ मूठ के आलसी बने थे, सब भाग गए। बचे कितने? चार आलसी। जब पूरा घर में आग लगा है, ऊपर से आग नीचे गिर रहा है, तब वहां चारों आलसी में पहला आलसी कहता है, ओहो कथ्यम कोलाहल, यह कैसा कोलाहल है। दूसरा कहता है, आ, ऐसा लग रहा है कि इस घर में आग लगी है। तीसरा कहते हैं, लगी है तो कोई बात नहीं, कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो हमारे ऊपर भींगा हुआ कंबल डाल दे, ताकि भींगा हुआ कंबल में आग भी गिरेगा तो हमें कुछ नहीं होगा।
और चौथे आलसी कहते हैं कि तुम लोग कितना बोलते हो, अरे बचा लो, कितना बोलते हो, चुप हो जाओ। इसको देख करके और ऊपर से जो बड़ा बड़ा आग गिरने लगा तो नियोगी पुरुषों को ऐसा लगा कि यदि इन्हें बाहर नहीं निकाला गया तो ये तो मर जाएँगे। इसलिए उन्होंने इसका केस पकड़कर चारों आलसियों को बाहर किया और तब उन्होंने बोला कि लगता है स्त्री की गति उसके पति हैं, बच्चे की गति उसकी माँ है और आलसियों की गति कौन है? करुणिक लोग हैं। और उन सभी आलसियों को पुरस्कार दिया गया और सबको भेज दिया गया। तो बच्चों, क्या आपको पूरी कहानी याद हो गई? यस और नो? यस और नो, जल्दी बताओ। Yes sir yes sir yes sir. तो प्यारे बच्चों, एक बार अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो हर एक स्टूडेंट इस क्लास को भी जल्दी से लाइक कर दें, बहुत तेजी में। कम से कम लाइक की संख्या 1500 होनी चाहिए। सब लोग प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी से क्लास को लाइक कर दें, फटाफट से, जल्दी से जल्दी से लाइक कर दें, ठीक है। चलिए अब आपका टेस्ट लेते हैं और आपसे पूछते हैं क्वेश्चन। अब आपका टेस्ट लेते हैं और आपसे पूछते हैं क्वेश्चन। जल्दी जल्दी से सबको लाइक कर दीजिए। आइए बच्चों टेस्ट लिया जाए, बोलो हाँ या ना। टेस्ट लिया जाए, यस गुरुजी। अब आपका होगा टेस्ट। चलो बच्चों आपका होगा टेस्ट। सबसे पहला क्वेश्चन, <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या होगा? टेस्ट। बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन बताइए कि ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं अलस, alas katha, इसके लेखक कौन है? alas katha के लेखक कौन है? तो आप कहेंगे सर alas katha के लेखक हैं विद्यापति। कौन है? alas katha के लेखक कौन है? विद्यापति। फिर हम पूछेंगे बच्चों कि विद्यापति किस भाषा के कवि हैं? विद्यापति किस भाषा के कवि हैं? तो आप कहेंगे विद्यापति मैथिल भाषा के कवि हैं, मैथिल भाषा के कवि हैं। फिर हम आपसे पूछेंगे विद्यापति मैथिल भाषा के कवि हैं। अगला क्वेश्चन पूछेंगे कि ये जो बच्चों, ये जो हमारा है alas katha, alas katha ये कहाँ से लिया गया है, किस पाठ से लिया गया है? तो आप कहेंगे यह लिया गया है पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से। किस ग्रंथ से लिया गया है? तो आप कहेंगे पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से। पुरुष परीक्षा ग्रंथ किस भाषा में है? यह किस भाषा में है? पुरुष परीक्षा ग्रंथ किस भाषा में है? तो आप कहेंगे संस्कृत भाषा में, संस्कृत भाषा में, संस्कृत भाषा में। विद्यापति है ना, विद्यापति, विद्यापति जो हैं वो मैथिली के साथ साथ कौन सा भाषा में प्रसिद्ध थे? मैथिली के साथ साथ और वो किस भाषा में प्रसिद्ध थे? तो मैथिली के साथ साथ वो संस्कृत भाषा में भी प्रसिद्ध थे, संस्कृत भाषा में भी प्रसिद्ध थे। कहते हैं बच्चों वीरेश्वर कहाँ का मंत्री था? तो वीरेश्वर कहाँ का मंत्री था? तो वीरेश्वर मिथिला का, मिथिला का मंत्री था। वीरेश्वर कैसा था? वीरेश्वर स्वभाव से कैसा था? वीरेश्वर स्वभाव से कैसा था? स्वभाव से, तो कहेंगे स्वभाव से वीरेश्वर दानशील एवं कारुणिक था, दानशील एवं कारुणिक था, दानशील एवं कारुणिक था। वीरेश्वर कैसा था बताओ? दानशील एवं कारुणिक था। अगर आपसे पूछा जाए आठवें नंबर में, एक सेकंड रुको बच्चों, कैसा था? दानशील एवं कारुणिक था। एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड, है ना, दानशील एवं कारुणिक था। एक सेकंड रुक जाओ मेरे बच्चे, सही जा रहा सब कुछ, सब बढ़िया जा रहा है? बोलो हाँ या ना।
हम्म है ना, दानशील और क्या था बच्चों? कारुणिक था। दानशील और कारुणिक था। एक सेकंड रुक जाओ। चलो जी शुरू करें। यस सर, दारुणिक और है ना दानशील और क्या था? कारुणिक था। अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चों है ना <clears throat> दानशील और क्या था? कारुणिक था। अगर पूछा जाए आपसे कि आलसियों को, आलसियों को भोजन कौन कराता था? आलसियों को, आलसियों को बच्चों भोजन आ, मतलब कि भोजन, अन्नदान और वस्त्र कौन देता था? आलसियों को अन्नदान और वस्त्र कौन देता था? तो वीरेश्वर बच्चों, कौन देता था? वीरेश्वर देता था, वीरेश्वर देता था। अगर आपसे ये पूछा जाए कि आ, आ, मतलब कि आ, जो है कि पेट में भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता? भूख लगने पर भी, भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता? भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता? तो आलसी लोग जो होते हैं, आलसी लोग वो पेट में भूख लगने पर भी कुछ नहीं कर सकते हैं। भूख लगने पर भी वो कुछ नहीं कर सकते हैं। ये बताओ बच्चों कि आ, कि अलसशाला का खर्च बढ़ने पर क्या किया गया? अलसशाला का खर्च बढ़ने पर क्या किया गया? तो आप कहेंगे कि आलसियों की परीक्षा ली गई। आलसियों की परीक्षा कैसे ली गई? एग्जाम में पूछा जाएगा कि आलसियों की परीक्षा कैसे ली गई, तो क्या बताओगे? आलसियों की परीक्षा कैसे ली गई, जल्दी बताओ। आलसियों की परीक्षा कैसे ली गई? तो आप कहेंगे सर आलसियों की परीक्षा ली गई आग लगाकर। क्या करके बताओ? तो आलसियों की परीक्षा बच्चों आग लगाकर ली गई है ना। आलसियों की परीक्षा आग लगाकर ली गई बच्चों, ठीक है। आलसियों की परीक्षा कैसे ली गई? तो आग लगाकर, आग लगाकर, आग लगाकर। अगर आपसे पूछा जाए असली आलसी कितने थे, असली आलसी कितने थे, जल्दी बताओ असली आलसी कितने थे? तो असली आलसी की बात करें तो असली आलसी, असली आलसी कितने थे? तो असली आलसी चार थे, असली आलसी चार थे। कहते हैं आलसियों को किसने निकाला? आलसियों को किसने निकाला? तो नियोगी पुरुषों ने, नियोगी पुरुषों ने। आलसी को किसने निकाला? तो नियोगी पुरुषों ने। कहते हैं बच्चों कि आ, कि आ, स्त्री के, स्त्री की गति कौन है? स्त्री की गति कौन है? स्त्री की गति कौन है? यानी कि रक्षक। स्त्री की गति है उनका पति। कौन है बच्चों? पति। अगर आपसे यह पूछा जाए कि बालकों का गति कौन है, बालकों का गति कौन है, तो बालकों का गति है उसकी माता, यानी उसकी माँ, उसकी माँ। और आलसियों की गति कौन है? आलसी लोगों की, आलसियों की गति कौन है? तो बच्चों आलसियों की गति कौन है? तो आलसियों की गति है, आलसियों की गति है कारुणिक लोग। कौन है? कारुणिक लोग, कारुणिक लोग।
है ना, कारुणिक लोग। अब यहाँ से प्यारे बच्चों, अब यहाँ से, अब बताओ, क्या आपको लग रहा है कि सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएँगे? जल्दी बताओ, क्या आपको लग रहा है कि सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएँगे? हाँ या ना? हाँ या ना? कितने बच्चों को लग रहा है कि गुरुजी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएँगे, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सारे बन जाएँगे सर? जल्दी बताओ। मैं बता रहा हूं भाई मेरे, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर एक भी क्वेश्चन छूट जाता है तो मुझे ऐसा लगेगा कि मैंने अच्छे से नहीं पढ़ाया है। जल्दी बताओ। <laughs> ठीक है, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं बचेगा। चलिए बच्चों, अब बात करते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे, लेकिन यही बात करते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन, विद्यापति, विद्यापति कौन थे? विद्यापति कौन थे? पहला क्वेश्चन आएगा बच्चों सब्जेक्टिव में। क्या लिखना है कि विद्यापति मैथिल भाषा के एक प्रसिद्ध कवि थे, प्रसिद्ध कवि थे जिन्होंने पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ लिखा था, जिन्होंने पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ लिखा था। हो जाएगा, बताओ यस और नो, लिख दोगे यस और नो। दूसरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, वीरेश्वर, है ना, वीरेश्वर कौन था? वीरेश्वर कौन था? वीरेश्वर कौन था? सब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या लिखना है? वीरेश्वर मिथिला का मंत्री था, मिथिला का मंत्री था जो स्वभाव से दानशील एवं कारुणिक था, जो स्वभाव से दानशील एवं कारुणिक था। वह अनाथों को इच्छा भोजन कराता था एवं आलसियों को अन्न एवं वस्त्र दान करता था, अन्न एवं वस्त्र दान करता था। अगर हो जाएगा तो जल्दी बताओ, यस और नो। यस गुरुजी, हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन नंबर तीन, अगला क्वेश्चन नंबर तीन, अलसशाला, अलसशाला में, अलसशाला में आग क्यों लगाई गई? आग क्यों लगाई गई? क्यों लगाई गई? तो उत्तर लिखना है कि <clears throat> धूर्त आलसियों के आ जाने से या बनावटी आलसियों के आ जाने से अलसशाला का खर्चा काफी बढ़ गया था, इसलिए असली आलसियों की परीक्षा करने के लिए, असली आलसियों को पहचानने के लिए अलसशाला में आग लगाई गई। असली आलसियों को पहचानने के लिए अलसशाला में आग लगाई गई। हो जाएगा तो बताओ, ठीक है ना। कहते हैं कि आग लगने पर चारों आलसियों के बीच हुए वार्तालाप को लगे लिखें। अलसशाला में आग लगने पर, अलसशाला में आग लगने पर, अलसशाला में आग लगने पर, आग लगने पर, लगने पर चारों आलसियों के बीच, चारों आलसियों के बीच, चारों आलसियों के बीच, चारों आलसियों के बीच हुए वार्तालाप को लिखें। तो लिखेंगे, जब आलसशाला में आग लगी थी तो सबसे पहले आलसी ने कंबल आ, मतलब सबसे पहले आलसी ने कहा, यह कैसा कोलाहल है। दूसरे आलसी ने कहा, लगता है इस घर में आग लगी है। तीसरे आलसी ने कहा, कोई धार्मिक पुरुष नहीं है जो हमारे ऊपर भींगा हुआ कंबल डाल दे। चौथे आलसी ने कहा, अरे बचा लो, तुम कितना बोलते हो, तुम लोग कितना बोलते हो, चुप नहीं रह सकते। यही उनके बीच में बात हुआ था। तो बच्चों, ये उत्तर हमेशा हिंदी में लिखना होता है। अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप बताएँ, ये उत्तर किसमें लिखना होता है बताओ, ये उत्तर किस भाषा में लिखना होता है? ये उत्तर बच्चों हिंदी भाषा में लिखना होता है। ठीक है, तो चैप्टर हुआ बच्चों खत्म। और बताइए कैसा लगा आप सभी को। <laughs> कल हम लोग करेंगे इसके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। कल होगा इसका ऑब्जेक्टिव और प्लस सब्जेक्टिव। बताओ बच्चों कैसा लगा, कैसा लगा चैप्टर, जल्दी बताओ स्पीड में। अगर इस चैप्टर से कोई भी कैसा ना, कोई भी क्वेश्चन अगर आपका छूट सकता है तो मुझे बताइए। मुझे नहीं लगता कि आपका एक भी क्वेश्चन छूट सकता है, ना तो ऑब्जेक्टिव ना तो सब्जेक्टिव, कुछ भी नहीं छूटेगा। बच्चों इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? ये ये जो मैंने लिखा है इतना पीडीएफ कहाँ मिलेगा? ये सब आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिलेगा। बच्चों ये पूरा पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा? व्हाट्सएप ग्रुप में। ठीक है, तो प्यारे बच्चों कोई ऐसा स्टूडेंट जो हमारे व्हाट्सएप पर नहीं जुड़ा है, एक बार बताओ कि सर हम नहीं जुड़े हैं। कोई ऐसा है तो बोलो कि सर हम नहीं जुड़े हैं, किसी कारणवश अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है हंड्रेड परसेंट बच्चे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े हैं। अगर कोई ऐसा बच्चा है जो नहीं जुड़ा है तो मुझे बताएँ। इसके साथ में आपको एप्लीकेशन पर भी जोड़ा जाता है। जिस कोर्स को हम बता रहे हैं, जिस कोर्स का नाम, इसका नाम है ड्रीम फोर फिफ्टी प्लस। क्या नाम है बच्चों? ड्रीम फोर फिफ्टी प्लस हमारे कोर्स का नाम है बच्चों। ठीक है ना, ड्रीम फोर फिफ्टी प्लस। और यहाँ से पढ़कर 20 प्लस स्टेट टॉपर हुए हैं, 20 प्लस स्टेट टॉपर बच्चों। ठीक है, टॉपर। तो अगर आपको लगता है, अगर आपको लगता है कि आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो बच्चों कैसे जुड़े, तो उसके लिए पूरा दिन भर आपके पास समय है। ये नंबर लीजिए double seven double zero eight seven nine four five three पर आप कॉल कीजिए, या दूसरा नंबर है बासठ जीरो तेरह बीस पाँच सौ अंठानवे पर कॉल कीजिए और कॉल कर कर बोलिए कि मुझे संजय सर के व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना है और मुझे एप्लीकेशन पर सर का कोर्स परचेज करना है। कोर्स का प्राइस कितना है बच्चों, जल्दी बताओ, कोर्स का प्राइस कितना है? नहीं जुड़े हैं सर, बन जाना, जुड़ जाइएगा। कोर्स का प्राइस बच्चों पूरे साल के ऑल सब्जेक्ट का मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए। ठीक है, पाँच सौ निन्यानवे पर अभी ऑफर में आपको चार सौ निन्यानवे में हम शुरू से दे रहे हैं और अभी भी देते हैं बच्चों। आप हम नहीं जुड़े हैं सर तो जुड़ जाना, आज शाम तक का समय है, जुड़ जाना। शाम को कितने बजे क्लास है बच्चों बताओ, शाम को क्लास का टाइमिंग बताओ। पहली क्लास है साढ़े छः बजे, और दूसरी क्लास है बच्चों आठ बजे, ठीक है। शाम को दो क्लास और है, साढ़े छः बजे और आठ बजे। और बच्चों कल से इंग्लिश भी आपका चलेगा, कल से सुबह में इंग्लिश भी चलेगा, तो इंग्लिश की भी क्लास सुबह में यानी मॉर्निंग में कल से होगी इंग्लिश की क्लास। तो बच्चों मॉर्निंग में इंग्लिश की क्लास होगी कल से, तो इसको भी ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। टाइम बता देंगे हम। लव यू बच्चों, लव यू. एसएसटी कब होगा सर? एसएसटी भी होगा, एसएसटी भी होगा। कैसा लगा क्लास? आप सभी लोग अपना महत्वपूर्ण कमेंट नीचे जरूर कीजिएगा। एक छोटा सा कमेंट बच्चों, जिसमें आपको लगता है 10-20 सेकंड या एक मिनट लग सकता है, आप सभी लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। मैं सारे कमेंट को पढ़ता हूं कि आज का क्लास कैसा लगा। हर कोई कमेंट करेगा, मैं सबके नाम को पढ़ूंगा बच्चों। चलो क्लास कैसा लगा जल्दी कमेंट करना सब लोग।